दोस्तों, ये जो रेलवे लाइन आप देख रहे हैं ये है Khajuraho Satna Railway Line और संभवतः यह ऐसा जताया जा रहा है, अनुमानित है कि ये रेलवे लाइन बहुत जल्द ही बन जाएगा। तो आइए हम लोग देखते हैं कि ये लाइन का इसके बारे में टोटल आप लोगों को मैं सब कुछ बताता हूँ। तो सबसे पहले आइए देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से जोन में बटा हुआ है ये रेलवे लाइन। तो ये खजुराहो जो है, खजुराहो से थोड़े से पूरब की दिशा तक ये north central railway Allahabad division के अंदर आता है। उसके बाद फिर ये वेस्ट सेंट्रल रेलवे में इसकी पूरी जो रेलवे ट्रैक है वो उसके अंदर है। और खजुराहो से आगे बढ़ने के बाद ये पहला रेलवे स्टेशन आता है अजयगढ़, फिर है देवेंद्र नगर, फिर है नागौद, फिर है सितपुरा और फिर फाइनली ये जो है जा कर के सतना में आ, ये मिल जाएगा। और इसका मतलब ये है कि सतना जो है अभी आ, बहुत बड़ा जंक्शन बनने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर से रीवा के लिए लाइन जाती ही है और जो एक मेन लाइन है सतना इलाहाबाद वाली, सतना नैनी प्रयागराज वाली जो लाइन है वो तो मेन लाइन है ही। तो इसके बन जाने के बाद फिर केवल इतना ही फ़ायदा नहीं होगा कि खजुराहो का कनेक्टिविटी सतना से मिल जाएगा, इससे और भी ये फ़ायदा होगा कि खजुराहो से फिर आप डायरेक्ट रीवा होते हुए, मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ कि सतना में यहाँ पे आपको जब कोई भी ट्रेन खजुराहो की तरफ से आएगी, या फिर आप ये कहें कि जो खजुराहो की जो रेलवे लाइन है ये ललितपुर से जो रेल जो भी ट्रेन आएगी खजुराहो होते हुए जब ये सतना आएगी तो सतना में इसके इंजन को जो है रिवर्स करना पड़ेगा, फिर ये जा कर के रीवा पहुंचेगी और रीवा से भी ये जो है आगे जा सकती है। तो रीवा के बाद रीवा से जो ये सिंगरौली तक का जो रेलवे सेक्शन है ये भी जो है जो रेलवे ट्रैक अभी बनना है ये भी इसमें भी बहुत तेज़ी से काम चल रहा है और इसके ऊपर अभी कुछ दिन पहले चर्चा भी हुई थी। और इसका जो सारा जो रेलवे ट्रैक है वो वेस्ट सेंट्रल रेलवे के अंदर आता है। तो आइए देख लेते हैं इसके आगे के स्टेशन। तो रीवा के बाद ये पहला रेलवे स्टेशन है सिलपाड़ा, दूसरा है गोविंदगढ़, फिर तीसरा है बगवर, फिर है रामपुर नाइकिन, फिर है झालवार और उसके बाद है चुड़हट, फिर है सीधी। तो सीधी तो आप लोग जानते होंगे एक ज़िला भी है एमपी में। फिर है देवसर, और देवसर के बाद ये फाइनली जा कर के बरगवां में ये मिल जाएगी, मतलब बरगवां अपकमिंग जो है एक जंक्शन बनने वाला है। और फिर ये तो जब मिल जाएगी तो फिर ये जो रेलवे ट्रैक है गोंडावली महदिया होते हुए सिंगरौली पहुँच जाएगी। और सिंगरौली से फिर ये जा कर के चोपन होते हुए चुनार जा सकती है, या फिर नहीं तो चोपन में रिवर्स करके इंजन को, या फिर अगर रिवर्स नहीं करना है तो ओबरा एक केबिन से फिर ये डायरेक्ट वाई लेग के तरफ से सलाई बनवा होते हुए फिर ये रेणुकूट होते हुए डायरेक्ट गढ़वा जा सकती है। फिर गढ़वा से फिर कहीं भी जा सकती है, आगे रांची की ओर, डाल्टनगंज की ओर, मतलब झारखंड में जा सकती है। तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद एक रेलवे लाइन है जो कि मैंने आपको बताया। तो धन्यवाद।
तो दोस्तों ये जो है जनवरी की एक रिपोर्ट है जिसको पत्रिका ने छापा है। तो हम लोग उसको आइए देखते हैं कि उन्होंने क्या क्या लिखा है और इसको पढ़ने से हम लोगों को सारी जानकारियाँ भी प्राप्त हो जाएंगी कि अभी कहाँ तक काम चला है, कितने रुपए की इसे स्वीकृति मिली है, कितने किलोमीटर की रेलवे लाइन डलनी है और सारा अपडेट भी हम लोगों को इससे मिल जाएगा क्योंकि ये लेटेस्ट है। तो इसमें लिखा है, खजुराहो से पन्ना रेल लाइन के लिए हरी झंडी मिलने के बाद रेलखंड का डीपीआर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बन गया है। वर्ष 2017 में मिली स्वीकृति के अनुसार इस रेलखंड में 2100 करोड़ रुपए खर्च करके रेलवे लाइन स्टेशन और ब्रिज का निर्माण किया जाएगा। खजुराहो से पन्ना तक 72 किलोमीटर रेल लाइन डाली जाएगी। हालांकि अब रिवाइज्ड रेट के अनुसार 3000 करोड़ रुपए लागत आने की संभावना है। इस रेलखंड में सबसे बड़ा पुल केन नदी पर बनहरी के पास बनाया जाना है। वहीं बड़खेरा, सूरजपुरा, सबदुआ, बालूपुर, अजयगढ़ और सिंहपुर में रेलवे स्टेशन बनाया जाएगा। एक फरवरी को आम बजट के साथ आ रहे रेल बजट में ललितपुर सिंगरौली रेल मार्ग के लिए मिलने वाले बजट से खजुराहो पन्ना रेलखंड के निर्माण की रफ्तार तय हो जाएगी, मतलब कि ये अब तक हो चुकी होगी। पिछले बजट में मिली राशि से पन्ना से सतना के बीच काम कराया जा रहा है। नए बजट में खजुराहो से पन्ना के बीच रेल लाइन के लिए मिलने वाली राशि से इस खंड का भी काम कराया जाएगा। तीन पार्ट में होगा खजुराहो से पन्ना रेल लाइन का काम। खजुराहो से पन्ना रेल लाइन का काम तीन पार्ट में किया जाएगा। पहले पार्ट में तेईस किलोमीटर खजुराहो से सबदुआ के बीच रेल लाइन डाली जाएगी। इसके लिए वर्ष 2021-22 का टारगेट रखा गया है। वहीं दूसरे पार्ट में सबदुआ से अजयगढ़ तक 17 किलोमीटर रेल लाइन डाली जाएगी, जिसके वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस का लक्ष्य रखा गया है। मतलब कि ये 2025 तक में कंप्लीट हो पाएगा। इसके बाद तीसरे पार्ट में अजयगढ़ से पन्ना इकतीस किलोमीटर रेल लाइन का काम किया जाएगा। इसके लिए वर्ष 2023-24 का लक्ष्य रखा गया है। 72 किलोमीटर की रेल लाइन में सबसे महत्वपूर्ण पुल केन नदी पर बनाया जाना है। एक किलोमीटर लंबे रेल पुल में 30 मीटर के 32 स्पान बनाए जाएँगे। इस पुल की लागत करीब 80 करोड़ रुपए आएगी। वहीं खजुराहो से पन्ना के बीच 48 छोटे पुल और 32 बड़े पुल बनाए जाएँगे। पन्ना खजुराहो रेलखंड के लिए वन विभाग ने आगे बढ़ाई फाइल। पन्ना खजुराहो रेलखंड के लिए 315 हेक्टेयर वन भूमि की जरूरत है, जिसमें से 307 हेक्टेयर जमीन पन्ना जिले की और 8 हेक्टेयर जमीन छतरपुर जिले की अधिग्रहित होना है। इसके लिए वन विभाग ने स्वीकृति देने के साथ फाइल रेल मंत्रालय को भेज दी है। रेल अधिकारियों को उम्मीद है कि शीघ्र ही 315 हेक्टेयर वन भूमि भी रेलवे को मिल जाएगी। जमीन मिलने पर पेड़ काटने और जमीन को समतल करने का काम किया जाएगा। बजट में राशि मिलने की उम्मीद। केंद्र सरकार का आम बजट आगामी एक फरवरी को लोकसभा में पेश हो सकता है। मतलब ये पहले हो चुका है। इसको लेकर जहाँ एक और देश भर के लोगों को इंतजार है, वहीं इससे मिलने वाली राशि से निर्माणाधीन पन्ना खजुराहो और पन्ना सतना रेल लाइन के काम की रफ्तार भी तय होगी। परियोजना के लिए पूर्व में जारी बजट करीब करीब समाप्त हो चुका है। इससे अब काम को रफ्तार देने के लिए रेल रेलवे को आम बजट में परियोजना के लिए निर्धारित होने वाली राशि का इंतजार है। बजट से ही तय होगा कि पूरे साल lalitpur singrauli रेल परियोजना के इन दोनों रेल खंडों में काम की रफ्तार क्या होगी। साल के अंतिम महीनों में सांसद द्वारा काम की कछुआ चाल के मामले में संसद में उठाए जाने के बाद जरूर काम में कुछ तेजी आई थी, लेकिन अब बजट खत्म हो चुका है। इसके लिए इसलिए काम की रफ्तार इसके लिए नए बजट पर निर्भर है। अभी पन्ना से सतना के बीच चल रहा काम lalitpur singrauli रेल परियोजना के तहत रेलवे की प्राथमिकता सतना रेलवे जंक्शन को पर्यटन नगरी पन्ना से जोड़ने की है। इसके तहत सकरिया से पन्ना तक की करीब 100 हेक्टेयर वन भूमि रेलवे को बीते साल ही मिल गई थी। इसके अलावा रेल खंड में सतना जिले में आने वाले 43 किलोमीटर के क्षेत्र में रेलवे का काम चल रहा है। सतना जिले में छः से सात छोटे पुलों और 30 छोटी पुलियों में भी काम चल रहा है। बजट से साफ होगा तस्वीर।
आगामी बजट में परियोजना के लिए आवंटित होने वाली राशि से ही रेल खंड के काम की रफ्तार तय होगी। बजट में मांग के अनुसार परियोजना के लिए राशि मिलने की उम्मीद है। एस के रिछारिया ई ई पश्चिम मध्य रेलवे। ये एस के रिछारिया के द्वारा ये सभी जानकारी दी गई है। तो दोस्तों, मैंने आप लोगों को सभी कुछ इस रेल परियोजना के बारे में बता दिया है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।